दोस्तो तुसी सुन जा रेयो, अर्नेस्ट हैमिंग वे दी लिखी कहानी, ए डेज वेट दा पंजाबियन वाद, एक दिन दा इंतजार, अनुवार जर्न गिलजी न कीता है, आते वाज है जक्सीर जी. ओ कमरे वेची खड़कियां बांदकार नाया, असी उस समय तक बिस्तर वेची ही सां, ते देख्या के ओ बिमार लाग रहा सी, ओ काम रहा सी, ते ओधा चेरा तणया होया सी, ओ बहुत हौली हौली चल रहा सी, जिमें उसनु चलन वेची तकलीफ हो रही होवे. की गा लशैष्ट? मेरे सिर्विची दार्द हो रहा है. अच्छा, चल तू जाके बेटते राम कर. नहीं, मैं ठीक है. नहीं, तू जाके बिस्तरते राम कर, मैं कपड़े बदल के अमना, ते देख्या. पर जदो मैं हेठा आया, ता ओ अपने कपड़े बदल चुक्या सी, ते अग दे कोल बेटा सी. नौ साल दा ओ बच्चा बिमार ते दुखी लाग रहा सी, जदो मैं उस दे मत्थे उते अपना हाथ रख्या, ता पता लगया के उनू बुखार है. मैं फिर केहा, तेरी तबियत ठीक नहीं, तू बैढ़ते जाके लेट जा. मैं ठीक हाँ, उसने केहा. जदो डक्टर आया, तो उने थर्मा मीटर लाके मुन्दे दा बुखार देख्या. किन ना है? मैं उसनों पुछ्या. एक सो दो. हीठा जाके डक्टर ने ते नवक वक रंगा दे कैपसूल देते, ते उनना नू लेण दा समामी दस्या. एक कैपसूल बुखार उतारन दे लई, दुज़ा पेट साफ करन लई, ते तीज़ा ऐसिडिटी ठीक करन लई. उसने समझाया कि इनफ्लुएंजा दे कितानू टेड़ विच ऐसिड होंते ही जिन्दा रह सक देने. उस दियां कलना तो अजेहाला ग्रहा सी कि इनफ्लुएंजा बारे ओ काफी कुछ जान दाई. कमरे विच वापसा के मैं बेटे दा बुखार लिख लिया, ते तिन तरां दे कैपसू लेंदा समामी नोट कर लिया. मैं तेनू कुछ पढ़के सुनावा, जे तुसी चंदेओ, ता सुनाओ. मुंदे ने केहा, उस दा चेरा बहुत जादा स्फैद सी, ते उस दिया अखाने हे ठादा हे सा स्या हो चुक्या सी, उबिस्तरे ते चुप चाप लेटया होया सी, ते जो कुछ हो रहा सी, उस तो बहुत ज्यादा निरपेख हों दी कोशिश कार रहा सी. मैं उसनू होवाड पाई ले दी एक किताब, बुक्स आफ पाईरेट्स विचो कुछ रहा सी, उस विचोदा त्यान नहीं सी. तू किवे महसूस कार रहा शैष्ट? मैं उसनू पुछा, अजे ताकता हो जाईया, पहला वरगा. उसने केहा, मैं उसने बिस्तर दी पैंदवाल कुर्सी उते बैठ गया, ते चुप चाप अपना कुछ पढ़ दे होया अगला कैप वाल वेख रहा सी, उस दिया नजरावेच एक उप्रा पढ़ जेहा सी. तू सौन दी कोशिश क्यों नी करता? मैं तनू दवायली जगाल मांगा. नहीं, मैं जागदा रहांगा. थोड़ी देर बाद उसने मैंनू केहा. पापा, जे ता उनू कोई परेशानी हो रही है, ता ता उनू मेरे कुल बेठन दी जरूरत नहीं. मैं इनू कोई परेशानी नहीं है, पुत्त. नहीं, मेरा मतलब के जेकर ता उनू जरावी मुश्कल आ रही है, ता उनू एथे रुकन दी जरूरत नहीं है. इसलिए 11 वजे दा कैपसूल दे अन्दे बाद मैं थोड़ी देर दी बार आ गया. एक खुला ठंडा देन सी, मी एते बर्फ नालतार ती कुझ इस तराटा की गई सी, जिमें सारे पत्तरहीन रुखां, चाडियां, चाडचिंगा, का आते पए खाली जमीना उते बर्फ दी वारनिश कार दिती गई होए. मैं अपनी आईरश बंदूख आते कुझ इनू नाल लया, ते जम्मी होई क्रीर नदी दे नाल नल सडकत थे थोड़ा को मन निकल गया, पर चीकनी सता उते चलना, ते खड़े रेना मुश्किल हो गया सी. कुझ ता फिसल गया ते मैं भी दो वार दिग्या, एक वारता मेरी बंदूख छुटके दूर बार्फ जाडगी, चीकनी मिटी दी एक उची वाट ते भुरूश दे रुख दे बटेरां दा चुन्डवेह के साधे चीरां ते खुशी छा गई, ते मैं उन्ना विच्चो दोनू मार सुटया, बाकी उच्ची वाट दे परे उजल हो गई, ते फेर थोड़ी देर वेच चुन्ड खुशी पारताया के करदे नेडे इनने बटेरां दा चुन्ड मिल गया, ते किसे होर देन ली अजे मी बहुत सारे बाकी सन, कारा के बता लगया के मुंडे ने किसे नुवी कमरे वेच आण नहीं देता, उसने कहा सी, तुसी अंदर निया साकदे, तनू उस सब नहीं जानन जाईदा, जो मेरे उत्ते बीत रहाए, मैं उस दे कोल गया, उसनु ठीक ओवे ही हालत वेच लेटे पर देख्या, जिवे मैं छड के गया सी, उस दा चेरा बगगा सी, पर बुखार दे कारण उस दी अंगल ना लाड हो ना पन्यासन, ओ पहला वांगी चुप चाप अपने बैट दी पैंदवाल टिक्ट की लगा के देख रहा सी, मैं उस दा बखार चक गीता, किन्ना हैं, सौदे क्रीब, मैं दस्या, हालांके ए एक सो दो पुएट चार सी, एक सो दो सी, उसने कहा, ए किने कहा, डाक्टर ने, तेरा बखार बिलकुल ठीक है, चिंता दी कोई गाल मैं कहा, मैं चिंता निकार रहा, पर में तो अपने आपनों सोचन तो रूख्या ही नहीं जा रहा, उसने कहा, बाला ना सोच, एनू बस हलके फ्लुके टांग नाली ले, मैं कहा, मैं ता हलके टांग नाल ही ले रहा, उसने कहा, ते सिद्धा उप्रवाल वेखन लगया, तौनों लागदा एक कोई असर करूगी हाँ बिल्कुल करूगी मैं बैठ गया तेस मुंदरी डाकुआ वाली किताब खोलके उत्थों ही पढ़नी शुरू कर देती जित्थों छड़ी सी पर मैं देख्या के ओ सुन नहीं रहा सी इसली मैं पढ़ना चाड़ देता तौनों की लागदा मैं कदो तक मार जाऊंगा उसने पुच्छया की? मेरे मारन वेच होन किन्नी देर बचिये? तहिनों की हो गया? तू कोई मारन मुर्न वाला नहीं? हाँ मैं मार रहा मैं उन्नानू कहिन दे हो है सुन्या सी के बुखार 102 है ओ के हो जियां बेतु कियां गलना करी जानना तू? 102 बुखारना लोग मर दे थोड़ी है मैं जान दा इन्ने बुखारना लोग मर जान दे है फ्रांस वेच जदो मैं स्कूल च पढ़दा सी ता मुंड़ाने मैंनू दस्या सी के कोई भी चिताली डिग्री वेच जयंदा नी रह सकदा मैंनू ता 102 हो गया है ओस्वेरे नौ वजे तो सारा दिन अपने मर दी उढ़ी करदा रहा सी ओए पागला मैंनू लगदा तू होशार भुद्धु में ए ओवी यह जिमें मील ते किलो मिट्र तू कोई मर ने नी लग जया ओँ होड तरान दा थार्मा मिट्र होंदा ओदे वेचे 70 डिग्री नार्मल होंदा एदे वेचे ठार्मे तो अनू पक्का पता हाँ हाँ पक्का पता मैं केहा ए फार्न हाइट से 70 ग्रेट दा फर्क होंदा मील ते किलो मिट्र वांग तो अनू पता जो दोसी कार ते 70 मील जानने या ता किन्ने कलो मिट्र हो जुक्के हुंदे ओ हाँ उसने केहा फिर उस दा अपने पैरावाल एक टक वेखना होली होली काट होया ते अन्ध ओ सैज हो गया अगले दिनों पूरी तरह निश्चिंत हो गया ते होनों पहला दी तरह छोटियां छोटियां चीज्जां ली जेद ते चीख पुकार कार रहा सी दोस्तों तुसी सुन रहे सी अर्नेस्ट हैमिंग वेदी लिखी कहानी ए डेज वेट दा पंजाबियों बाद एक दिन दा इंदजार एक आनी चार्नगिल जी ने अनुबार किती है अधिया वाद उसे सुन रहे सी जक्सीर दी